नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य के कई लोगों को आज लगी वैक्सीन की तीसरी डोज। Bihar वासियों को मिलेगी दो National Highways की सौगात। बालू के अवैध खनन को लेकर सरकार ने मांगी रिपोर्ट। कपकपाती ठंड के बीच Bihar के कई हिस्सों में बारिश के आसार। Neera को बढ़ावा देने के लिए तमिलनाडु से मदद लेगी सरकार। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राज्य के कई लोगों को आज लगी वैक्सीन की तीसरी डोज। कोरोना के बढ़ते संक्रमण के बीच बूस्टर डोज या प्रिकॉशनरी डोज देने का अभियान देश भर में आज से शुरू हो गया है। इसके तहत Bihar में भी दो दिवसीय महाअभियान की शुरुआत आज से हुई है। इस दो दिवसीय महाअभियान के तहत ऐसे सभी चिकित्सा कर्मी और फ्रंटलाइन वर्कर और 60 प्लस व्यक्तियों को तीसरी डोज दी जा रही है, जिन्होंने दूसरी डोज 90 दिन या उससे ज्यादा दिन पहले ली है। इसके लिए Bihar के अलग अलग जिलों में टीकाकरण केंद्र पर शिविर लगाकर ऐसे लोगों को टीका दिया जा रहा है। आपको बता दें कि बूस्टर डोज के लिए वैसे सभी पात्रता रखने वाले व्यक्ति के पास कोविन पोर्टल से मैसेज जाएगा, जिन्हें तीसरी डोज देने की आवश्यकता है। वहीं यदि किसी हेल्थ वर्कर, फ्रंटलाइन वर्कर के पास मैसेज नहीं जाता तो वो अपने नजदीकी अस्पताल में जाकर वैक्सीन ले सकते हैं। Bihar वासियों को मिलेगी दो National Highways की सौगात। Bihar वासियों को जल्द ही दो और नए राष्ट्रीय राजमार्ग यानी National Highways की सौगात मिलने वाली है, जिसके बाद लंबी दूरियों का सफर और भी आसान हो जाएगा। केंद्र सरकार ने दोनों नए एनएच के प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत एनएच 122 बी और एनएच 527 ई का निर्माण कराया जाना है। दोनों ही प्रोजेक्ट पर हजार करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। बताते चले कि इस बात की जानकारी Bihar के पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने दी है। साथ ही उन्होंने बताया है कि केंद्र सरकार के सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने दोनों हाईवे को अपनी मंजूरी दे दी है, जिसके लिए आने वाले दिनों में टेंडर निकालने की प्रक्रिया शुरू होने की उम्मीद है। आपको बता दें कि Bihar में हाल ही में सड़क परिवहन के क्षेत्र में केंद्र सरकार से कई सौगात मिली है। बीते कुछ सालों में आधारभूत संरचना पर हजारों करोड़ रुपए का निवेश किया जा रहा है। ऐसे में Bihar के कई हिस्सों का विकास तीव्र गति से होने की उम्मीद है। कपकपाती ठंड के बीच Bihar के कई हिस्सों में बारिश के आसार। Bihar वासियों को अगले दो दिन सतर्कता के साथ रहना होगा, क्योंकि राज्य में कपकपाती ठंड के बीच बारिश होने की संभावना बनी हुई है। दरअसल पूर्वी भारत में पश्चिमी विक्षोभ अगले दो दिनों में एक्टिव हो जाने वाला है, जिसके प्रभाव से Bihar के उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम इलाकों में बिजली चमकने, ओला गिरने और बारिश हो सकने का पूर्वानुमान जारी किया गया है। इस प्रकार की स्थिति तेरह जनवरी तक बने रहने की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र Patna ने येलो अलर्ट इसको लेकर जारी किया है। विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार से पछुआ और दक्षिण पछुआ हवा का प्रवाह सतह से डेढ़ किलोमीटर ऊपर बना है, जिसके प्रभाव से बादल छाए हुए हैं। वहीं इस दौरान दिन और रात के तापमान में कोई खासा बदलाव नहीं दिखेगा। वहीं अगर बात हम प्रदेश के तापमान की करें तो एक दस दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस के साथ सहरसा बीते चौबीस घंटे में सबसे ठंडा शहर रहा और शेखपुरा में सबसे कम तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। प्रवासी मजदूरों को मिलेंगे MNREGA के तहत रोजगार। कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर के खौफ से एक बार फिर Bihar से बाहर गए मजदूरों का आगमन वापस अपने राज्य Bihar में होने लगा है। ये प्रवासी मजदूर लॉकडाउन के डर से गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और देश के अन्य राज्यों में अपनी नौकरी को छोड़कर वापस गांव को लौट रहे हैं। ऐसे में सरकार ने इन्हें अपने ही राज्य में रोजगार उपलब्ध कराने की तैयारी शुरू की है, जिसके तहत ग्रामीण विकास विभाग ने इन मजदूरों को MNREGA योजना के तहत रोजगार देने की रणनीति बनाकर काम शुरू कर दिया है। बताते चले कि चालू वित्तीय वर्ष 2021-22 में Bihar में 20 करोड़ मानव दिवस सृजन का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, जबकि अभी तक ग्यारह दशमलव दो सात करोड़ मानव दिवस का ही सृजन MNREGA के अंतर्गत हुआ है। ऐसे में बाकी के बचे करीब साढ़े नौ करोड़ मानव दिवस का सृजन करके प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने को लेकर तैयारी की जा रही है। आपको यह भी बता दें कि राज्य के सात हजार पांच सौ चौवालीस ग्राम पंचायतों में MNREGA योजना के तहत काम चल रहा है। स्वास्थ्य मंत्री ने Patna AIIMS के अधिकारियों के साथ की समीक्षा बैठक। कोरोना के दिन प्रतिदिन बढ़ते मामलों के बीच बीते दिन स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने Patna AIIMS के चिकित्सा पदाधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। इस दौरान बीते दिन वो खुद Patna AIIMS पहुंचे और तीसरी लहर से लोगों के बचाव, इलाज और सुरक्षा मुद्दों को लेकर दो घंटे तक विस्तार से चर्चा की। इस दौरान मंत्री ने एम्स के विशेषज्ञ डॉक्टरों को Bihar सरकार के डॉक्टरों को कोरोना के इलाज के लिए प्रशिक्षण देने को कहा है। वहीं एम्स के चिकित्सकों ने भी अपनी अपनी परेशानियां बताई हैं, जिन्हें जल्द दूर करने की आश्वासन स्वास्थ्य मंत्री ने दिया है। इस दौरान बातचीत के बाद एम्स अधीक्षक ने लोगों से गाइडलाइन का पालन करने की अपील भी की। साथ ही बताया कि omicron अधिक घातक नहीं है, मगर डेल्टा वेरिएंट प्रभाव डाल सकता है, जिससे बचने की सलाह है। बालू के अवैध खनन को लेकर सरकार ने मांगी रिपोर्ट। Bihar में आए दिन अवैध खनन के कई मामले सामने आ रहे हैं, जिसमें अधिकारियों की संलिप्तता जैसी बातें भी सामने आती रहती हैं। ऐसे में बालू की अवैध खनन से जुड़े मामलों को सरकार खुद तलब करने वाली है। इसको लेकर आज खान एवं भूतत्व विभाग की प्रधान सचिव हरजोत कौर बम्हरा अवैध खनन के साथ ही राजस्व वसूली और बालूघाट की बंदोबस्ती और कोर्ट से जुड़े मामलों की समीक्षा करने वाली है। इस समीक्षा बैठक में वरीय अधिकारियों के अलावा राज्य भर के अधिकारी शामिल होंगे। आपको बताते चले कि यह इस साल की पहली समीक्षा बैठक है जो कि प्रधान सचिव की मौजूदगी में होगी। बैठक में सोलह अहम विषयों पर विस्तार से चर्चा होगी, जिसके तहत अवैध खनन के अलावा बालू घाटों की बंदोबस्ती, Patna, भोजपुर, सारण और रोहतास के पुराने बंदोबस्तधारियों के बकाया पैसे की वापसी, कोर्ट में लंबित मामलों पर उन पर अब तक हुई कार्रवाई, महालेखाकार से संबंधित मामले, लोक लेखा समिति से जुड़े मामले, नीलाम पत्रवाद और विधानसभा समितियों से संबंधित मामले, ऑनलाइन आवेदन, रद्द लाइसेंस और जब्त वाहनों से जुड़ी बातों पर चर्चा होगी। Muzaffarpur ने राजधानी Patna को कर दिया पीछे। Bihar की राजधानी Patna को Bihar के एक अन्य शहर ने स्मार्ट सिटी रैंकिंग में पछाड़ दिया है। उस शहर का नाम है Muzaffarpur. जी हां, Muzaffarpur स्मार्ट सिटी ने जनवरी महीने में देश भर के स्मार्ट सिटी की जारी की गई रैंकिंग में Patna को 27 रैंक पीछे छोड़ दिया है और अब वो पचपनवें स्थान पर आ गया है, जबकि Patna की रैंकिंग अस्सी है, जो कि जस की तस बनी है। इस रैंकिंग में भागलपुर का स्थान बयालीसवां है, तो वहीं Bihar शरीफ इकसठवें नंबर पर है। आपको बता दें कि Muzaffarpur स्मार्ट सिटी की अब तक की सबसे बेहतर रैंकिंग है। इस संबंध में स्मार्ट सिटी Muzaffarpur के अधिकारियों का कहना है कि जिले में स्मार्ट सिटी के तहत योजनाओं पर बेहतर काम हो रहा है। इसी का परिणाम है कि Muzaffarpur की रैंकिंग में बड़ा सुधार हुआ है। उन्होंने कहा है कि शहर में सीवरेज, ड्रेनेज, सड़क नाला निर्माण, सिकंदरपुर मन का सौंदर्यीकरण, आईसीसी भवन आदि के निर्माण कार्य की वजह से रैंकिंग में सुधार हुआ है। वहीं आगे solar panel, multi storey parking, vending zone आदि योजना पर काम शुरू हो जाने के बाद शहर के रैंकिंग और भी ज्यादा सुधरेगी।
नीरा को बढ़ावा देने के लिए तमिलनाडु से मदद लेगी सरकार। Bihar में शराबबंदी कानून लागू होने के बाद राज्य में ताड़ी उतारने और बिक्री करने वालों की जीविका को देखते हुए Bihar सरकार ने नीरा का उत्पादन और बिक्री की शुरुआत साल 2017 में की थी, लेकिन यह योजना सफल नहीं रही। वहीं अब एक बार फिर से नीरा के उत्पादन को बढ़ावा देने पर सरकार योजना बना रही है। इसके तहत तमिलनाडु की company Subrata Devi proprietor eco body से सहयोग लेने का निर्णय लिया गया है। साथ ही नीरा उत्पादन इकाइयों का रॉ मटेरियल्स की आपूर्ति निर्बाध रूप से होता है, इसको लेकर भी विशेष रणनीति बनाई जा रही है। इसके तहत जल्द ही हाजीपुर और Bihar शरीफ में बंद पड़े नीरा प्लांट को फिर से चालू किए जाएंगे। बैठक में यह भी फैसला लिया गया है कि अब नीरा का प्रसंस्करण पॉस्चराइजेशन नहीं बल्कि स्टरलाइजेशन प्रणाली से होगा ताकि वो खराब ना हो। Bihar कांग्रेस को है नए प्रदेश अध्यक्ष की तलाश। Bihar कांग्रेस में वर्तमान प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा ने आलाकमान को अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी से हटने की मंशा कई बार जता चुके हैं और उस, उनके इस पद पर रहे रहे साढ़े चार साल भी पूरे हो गए हैं। लेकिन यूपी चुनाव के मद्देनजर उनके कार्यकाल को Bihar में अभी दो महीने और बढ़ा दिया गया है। हालांकि इसके बाद Bihar कांग्रेस को नए प्रदेश अध्यक्ष की तलाश होने वाली है, जो कि पार्टी की स्थिति Bihar के साथ ही देश में भी मजबूत कर सके। आपको बता दें, पिछले छह महीने से Bihar कांग्रेस अध्यक्ष के बदलने की चर्चा जारी है और खुद वर्तमान अध्यक्ष मदन मोहन झा भी विधानसभा चुनाव में पार्टी की सीट कम होने के बाद पद छोड़ने की इच्छा आलाकमान के सामने जाहिर कर चुके हैं। हालांकि आलाकमान ने भी साफ कर दिया है कि यूपी पंजाब विधानसभा चुनाव होने तक Bihar को नए प्रदेश अध्यक्ष नहीं मिलेंगे, उसके बाद ही पार्टी आलाकमान कोई फैसला लेने वाली है। तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार को बताया डरपोक मुख्यमंत्री। Bihar में जातिगत जनगणना और राज्य को विशेष होने का दर्जा देने की मांग पर विपक्षी पार्टी और सत्ता पक्ष में काबिज जदयू में आपसी सहमति बनी हुई है, लेकिन केंद्र की एनडीए सरकार इन दोनों ही मुद्दों पर अपनी सहमति दिखा चुकी है, जिसके बाद अब इन मुद्दों को लेकर विपक्षी पार्टी ने Bihar के सीएम नीतीश कुमार पर दबाव डालना शुरू कर दिया है। पहले तो राजद की तरफ से इन मुद्दों पर सीएम नीतीश कुमार को पूरा समर्थन देने का खुला ऑफर दिया गया, तो वहीं अब नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव सीएम पर और दबाव बनाने के लिए उन्हें डरपोक बता रहे हैं। तेजस्वी यादव का कहना है कि सीएम अपनी कुर्सी बचाना चाह रहे हैं, उनको देश की जनता या Bihar की जनता से कोई लेना देना है ही नहीं। Bihar विधानसभा परिषद चुनाव में युवा प्रत्याशी को उतारेगी राजद। Bihar विधान परिषद की 24 सीटों पर चुनाव के लिए एनडीए में अब तक सीट का बंटवारा भी नहीं हो सका है, तो दूसरी तरफ लालू प्रसाद की पार्टी राजद ने अपने उम्मीदवार के नाम की भी घोषणा कर दी है। बड़ी बात यह है कि राजद युवा चेहरे को इस पद के लिए उतारने वाली है, जिसके तहत राजद ने पश्चिम चंपारण जिला में इंजीनियर सौरभ कुमार को राजद का एमएलसी प्रत्याशी घोषित कर दिया है। इस बात की जानकारी राजद जिलाध्यक्ष इफ्तिखार अहमद खान उर्फ मुन्ना त्यागी ने प्रेस वार्ता के दौरान दी है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि आज समय की मांग है कि युवा चेहरे राजनीति में आगे आए और इस बात को मानते हुए राष्ट्रीय जनता दल ने अपना विधान परिषद प्रत्याशी इंजीनियर सौरभ कुमार को घोषित कर दिया है। साथ ही उन्होंने पंचायत प्रतिनिधि से भी आग्रह किया है कि वो युवा चेहरे को अपना वोट दे और विधान परिषद में उन्हें भेजने का काम करे। सीएम नीतीश नए आवास पर होंगे शिफ्ट। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने वर्तमान आवास राजधानी Patna स्थित एक अन्य मार्ग से शिफ्ट होकर कुछ दिनों के लिए नए पते पर रहने वाले हैं। दरअसल मौजूदा निवास एक अन्य मार्ग में कुछ सुधार कार्य किया जाना है, जिसके बाद अब उन्हें सात सर्कुलर रोड आवास में शिफ्ट किया जा सकता है। हालांकि इस बात की अभी आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन बताया यही जा रहा है कि कुछ दिन पहले ही यहां काम करने वाले तीस से ज्यादा स्टाफ कोरोना से ग्रसित पाए गए थे, जिसके बाद सीएम को दूसरे हाउस में शिफ्ट करने की तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें कि सात सर्कुलर रोड आवास में नीतीश कुमार पहले भी रह चुके हैं। किसानों के मुद्दे को लेकर जनाधिकार पार्टी ने किया रेल चक्का जाम। एमएसपी की गारंटी, खाद और बीज की आपूर्ति, Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने, वार्ड सचिव की स्थायी नौकरी आदि पूर्व घोषित मुद्दों को लेकर जनाधिकार पार्टी की तरफ से आज राज्यव्यापी रेल चक्का जाम प्रदर्शन किया गया। इसको लेकर राज्य के अलग अलग हिस्सों में जाप कार्यकर्ताओं की तरफ से प्रदर्शन करते हुए सरकार के खिलाफ नारे लगाए गए। वहीं कैमूर जिले में भभुआ रोड स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या दो पर हावड़ा कालका मेल को भी आज सुबह रोककर जमकर प्रदर्शन किया गया। इस दौरान जाप कार्यकर्ताओं ने देश भर में किसानों के साथ अन्याय होने और किसानों को समय पर हो रही खाद की किल्लत का आरोप लगाते हुए केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। तो वहीं वार्ड सचिव की स्थायी बहाली मुद्दे को लेकर सूबे की नीतीश सरकार को घेरा। राकेश मिश्रा ने किया भोजपुरी के सबसे महंगे गाने को रिलीज। भोजपुरी सिनेमा में अपनी गायकी और अभिनय के दम पर दर्शकों के बीच छा चुके राकेश मिश्रा की आवाज की दीवानगी भोजपुरी दर्शकों के बीच खूब बनी हुई है और अब उनका एक और नया गाना ए राजा लॉन्च हो गया है। गाने का टीजर लॉन्च आज राजधानी Patna के बाकरगंज स्थित रिपब्लिक होटल में हुआ। इस दौरान ए राजा एल्बम के अभिनेता और गायक राकेश मिश्रा, निर्देशक रवि पंडित और संग्राम सिंह समेत अन्य स्टार कास्ट भी मौजूद रहे। इस दौरान राकेश मिश्रा ने बताया कि ए राजा गाना एस आर के म्यूजिक के द्वारा प्रस्तुत किया गया है और ये गाना अब तक भोजपुरी में बने सबसे महंगे गानों में शामिल है। इस गाने को उन्होंने साफ सुथरे तरीके से बनाया है ताकि सभी वर्ग के लोग इस गाने का लुत्फ उठा सके। तीसरे टेस्ट में ऐसी हो सकती है टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन मैचों की टेस्ट सीरीज में फिलहाल दोनों ही बराबरी पर है। पहले टेस्ट में जहां टीम इंडिया ने जीत दर्ज की थी तो दूसरे टेस्ट में साउथ अफ्रीका ने भारत पर जीत हासिल की, लेकिन अब तीसरा टेस्ट जीतकर भारत के पास इस सीरीज को अपने नाम करने का मौका है। ये निर्णायक टेस्ट मैच कल केपटाउन के न्यूलैंड स्टेडियम में खेला जाना है। ऐसे में टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन को लेकर भी चर्चाएं जोरों पर है। मोहम्मद सिराज जो कि दूसरे टेस्ट में चोटिल हो गए थे, उनका अंतिम टेस्ट में खेलना तय नहीं लग रहा है। तो वहीं सिराज के बाहर होने पर ईशांत शर्मा या फिर उमेश यादव को शामिल किया जा सकता है। वहीं अजिंक्य और चेतेश्वर पुजारा के पिछले मैच के परफॉर्मेंस को देखकर उनकी जगह भी सुरक्षित लग रही है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है शंकर मुखिया, नीलम कुमारी, मृत्युंजय कुमार, राकेश कुमार, दिलीप कुमार, प्रीति कुमारी, नेहा रंजन, इम्तियाज अहमद, शकील अहमद, प्रेम कुमार, आर के स्टडी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार भारत और साउथ अफ्रीका के बीच होने वाले तीसरे टेस्ट मैच में कौन सी टीम मजबूत नजर आ रही है? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। दे Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।